नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके चनल रंजुकी रसोई में तो आज मैं महादेव के लिए नया प्रशाद बनाने जा रही हूँ आज मैं बनाने जा रही हूँ मखानवे की बर्फी तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो सबसे पहले हम यहां पे अब दोस्तों लगबद 6 नेट हो चुके हैं मखानी को भूनते हुए और मेरे क्याद से मखानी अच्छे से भून चुके हैं मखानी को इस तरह दबा के हम चेक कर लेंगे यह देखिए अब मखानी को हम एक अलग बरतर में पलट देंगे ताकि यह थोड़ी दे ठंड़े हो 300 ml दूड का यूज करूँगी दूद को हमें एक उबाल आने तक पका लेना है तो जब तक दूद काड़ा हो रहा है हम मखानी जो ठंड़े हो गया है उसको हम जार में पीस लेते हैं अब में मखानों को जार में डाल दूँगी मखाने पीस थे समय मैंने यहां पे 25 ग्राम बदाम का यूज किया है साथ ही मैंने यहां पे 25 ग्राम काजू का यूज किया है मखाने के साथ हम काजू और बदाम को भी अच्छे से पीस लेंगे तो सारे मखाने अच्छे से पीस चुके हैं बहुती फाइन पाउडर बन के तयार हुआ है मैंने यहां पे 100 ग्रम मखाना और 25 ग्राम काजू 25 ग्राम का यूज किया है दूद में अच्छा सा अब अच्छा सा उबाल आ गया है अब मैं इसमें लगभग 500 ग्राम चीनी डालूंगी चीनी आप अपने स्वादर रूसाडाले मैंने यहां पर 300 ml दूद का यूज किया था अब हमें इसे जलाकर कम से 2 500 ml दूद कर लेना है तो दूद में अच्छा सा उबाला गया है। दूद अच्छे से घाड़ा हो चुका है चीनी भी terra मेल्टॡ़ा हो चुकी हैया इसे दूध को hum faults करना दूद को हमें से फोरा सा गाड़ा करना था। इसका मावा नहीं भननाना हमें गैस को एक मिनिट के लिए आन कर लेना है आज को अमे धीमी ही रखनी है एक चमत देसी की आउ डालूगी मैं इसमें घी डालने से वखी में थोड़ा सा चिकना पनाTell इसलिए मैंने उपर से एक चमस देशी गी और डाला है आला चोटी चमस मैंने यहां पर लाइची पाउडर डाला है साथ ही मैंने यहां पर फूट कलर का यूज किया है आप चाहें तो केसर का भी यूज कर सकते हैं कर देड़ा है कि इसे हम एक मीट तक अच्छे से सब मिक्स कर लेंगे एक मिट अब्स हो चुके हैं और आप देख सकते हैं पर बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है अब फेश गास ए पाली में पलत लेंगे और आपको अच्छा तर शेप देंगे तो थाली में पहले से यहां रखी है और मैं इसमें इसमें ने इसमें लगा रखा है ताकि जो बल्फी है वह चिपके नहीं थाली में अंब सारे मखानी को इसमें पलत दूंगी पल्टे की मदब से इसे हम थोड़ा थोड़ा दबा देंगे और पतला शेप करेंगे अब हमें मखाने और मेवे की इस परफी को थोड़ी दे ठंडा होने के लिए रख देना है फिर हम इसे अच्छे से डेकुरेट करके कटिंग करेंगे इसकी तो मखाने और मेवी की इस परफी को मैंने थोड़ी देर सेट होने के लिए रखा था, यह अच्छे से सेट हो गई है, अब मैं इसे डेकुरेट करूँगी चांदी के वर्क से, अब हम इसकी अच्छी सी कटिंग करेंगे, और हम इसे डेकुरेट करेंगे कटिवे बदाम से, तो महादयव का यह प्रिशाद आपको पसंद आया हो, तो इस प्रिशाद को लाइक करें, कमेंट करें, और अपने दोस्तों का शेयर करना ना भूलें, मेरे चैनल को जो सब्सक्राइब कर लें, धन्यवाद,